और लगता है कि राजधानी राची को किसी हादसे का इंतजार है। ये हम नहीं कह रहें बलकि राजधानी की सूरत बया कर रही है। क्या है पूरा माज़रा इस रिपोर्ट में जानिये। राजधानी राची में सड़क के नारे कई ऐसे सूखे और जुके पेड़ हैं जो आंधी और बारिश में किसी बड़े हादसे को अंजाम दे सकते हैं। ऐसे कई पुराने मकान हैं जिस बरभारी भरकम होर्डिंग्स लगे हैं। अब सड़क के नारे इस बड़े गड़े और खुले नाले को देखिए। इतना ही नहीं शहर के कई इलाकों में बिजली के तार बेतर्तीब ढंग से लगे हैं। लोगों को आशंका है कि बारिश का मौसमा रहा है और तेज आंधी और बारिश से कभी भी बड़ा हादसा हो सकता है। कुछ आजाए रहा है। बिजली विभाग का कहना है कि पेड़ों की छटाई चल रही है जिससे पेड़ गिरने की सूरत में तार कूट कर सड़क पर ना गिरें। टाइट किया जा रहा है धंग से किया जा रहा है। कहीं कहीं पेड़ है बड़े बड़े पेड़ है तो उसके लिए भी सुचना दी जा रहा है ये संबंधित भी भाग को। राची के उपायुक तुने भी भरोसा देलाया कि नगर निगम के अधिकारियों से बात कर जल्दी निदान निकाल लिया जाएगा। बहराल समय रहते समस्याओं का निप्टारा होता है या नहीं ये तो बात में पता चलेगा लेकिन फिलहाल राजधनी राची के लोग पारिश की उमीद के साथ अंजान आशंका से सहमे हुए हैं। नीरज कुमार सहरा समय राची